आज मैं बात करने वाला हूँ कि एक monthly budget आपकी life में क्या चमतकार करने वाला है, कैसे आपकी life को एक balance life देगा और आप अपने money को अच्छे से track कर पाएंगे और देख पाएंगे कि मैं कहाँ जादा खर्च कर रहा हूँ, कहाँ कम खर्च कर रहा हूँ basically monthly budget एक plan होता है, जहाँ पर आप अपने पैसे या income को पूरे महीने में कैसे खर्च करने वाले हैं, उसका हिसाब देगा महीने में बहुत सारे खर्च होते हैं, जैसे rent, utilities, card, bills, loan payment, जैसे हजारों खर्च होते हैं, जिस पर एक budget बनाना बहुत ही importance है एक monthly budget plan करके follow करना बहुत ही फाइदे मन्द है, क्योंकि वो आपको help करने वाला है अपने expenses को long term में track करने के लिए और आपको financial stress से मुक्त करवाने के लिए making a monthly budget, अब इसके बाद एक budget कैसे DR करें, सबसे पहले अपनी monthly income को note down करना बहुत ज़रूरी है, अगर आप salaried person है तो आपकी fixed salary आ रही होगी, उसको note down करें, अगर आप एक business man है तो थोड़ा सा काम tricky होने वाला है, बिकॉस आपको एक average monthly income, आप उपने business से कितना earn कर रहे हैं, उसको note down करना पड़ेगा, इसके बाद सारे expenditure आपके जो भी खर्चे हो रहे हैं, आपकी EMIs, loans और सारी financial priorities को उस budget में adjust करना पड़ेगा और उसके हिसाब से design करना पड़ेगा, और time to time changes भी करने पड़ेंगे, देखिए क्या फाइदा होने वाला है एक अच्छा budget बनाने का, द सारी जो financial priorities हैं आपकी, for example आपको नहीं कार लेनी है, higher education के लिए plan करना है, घर के लिए plan करना है, ये सब आपको एक अच्छा budget करके देगा, देखिए आप अपना budget बहुत सारे तरीकों से बना सकते हैं, spread sheets पर, paper पर, पर आज इस busy और fast moving life में सब कुछ calculate करना, update करना, इस सब क time कहा होता है बाई, इसी लिए अब monthly budget बनाना बहुत ही आसान होने वाला है, बहतरीन app में, जिसका नाम है Leo app, चहाँ पर आप अपना monthly budget register पर बना सकते हैं, सारी planning, calculation, सब कुछ आसान होने वाला है, बस आपको उनके templates का use करना है, और सारी time to time चीज़े feed करनी, अब मैं बात कर कि क्यों मैं Leo app की बात कर रहा हूं, अपना monthly budget बनाने के लिए, because आपको Leo app में personal category में ऐसे धेर सारे templates मिल जाएंगे, जो कि already ready met है, आपको साधा दिमाग नहीं लगाना, किवल अपने income और expense plan करने है, amount feed करना है, और अची बहुत सारी already ready met designs, already calculations जो उन्होंने inbuilt कर रहे हैं अप आपको बताने में कि कहां कहां आपका money जा रहा है, कितना amount आप expense spend कर रहे हैं, और उसके हिसाब से आप plan कर पाएंगे, कि हाँ मुझे यहाँ पर expense नहीं करना, मुझे इतनी income यहाँ पर लगानी है, यह investment करना है, और यह सारी चीजे उनके आसान template से होने वाली है, आपको उन पहला है, sought by items, अलग-अलग columns होगे, अलग-अलग rows होगी, उसके columns में particular expense का आपका name लिखा होगा, और उस expense को select करके आप अपना amount डाल सकते हैं, और ऐसे amount डालते हैं, जब आप analysis करने पहुचेंगे, तो आप specific आपका expense search कर सकते हैं, in the column category और उस column category की वज़े से आपको particular amount मिल अलग-अलग time पर कर रहे हो, और उसका हिसाब रखना बहुत ही मुश्किल है, यह काम भी बहुत असान तरीके से आपको live up करके देने वाला है, क्योंकि जब भी आप column में अपना amount डालने वाले हो, उसका running total, जितना आपने total amount feed किया है columns में, उसका total वो नीचे देने वाला है तो आपको सतर करता रहेगा कि हाँ यार इस महिने में भाई तो है ज़्यादा खर्चा कर रखा है, बस कर, बस कर, यह total हो चुका है तो आप उस तरीके से अपना total plan कर भी पाएंगे, तीसरा है create labels for recurring expense, हो सकता है कि कुछ expenses तो regular होते हैं, जैसे electricity का bill, कहीं पर car loan की EMI, या फिर आपके हर budget में implant कर देगा, और आपके budget बनाने के experience को बड़ा ही आसान कर देगा, चौता है, और यह मेरा favorite है, uploading the images of bills, बहुत बहुत होता है कि हमारे पास physical copy होती है, बहुत सारे bills की, हम उसकी photo घीश लेते हैं, या फिर हम photo घीश ना भूल जाते हैं, तो उसको हम पता नहीं क rates लिकी होती है, important amount लिखा होता है, और उसका plan होना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, इसलिए आप इस app में plus category होती है, आप उसको plus को tick करके, पूरा image उसमें scan करके, download कर सकते हैं, उसको upload कर सकते हैं, और time आने पर उसको देख कर research analysis कर सकते हैं, और यह सारी चीज़े करने के बा उसको आसानी से solve कर सकते हैं, कोई loss के चिंता नहीं, और safe और secure तरीके से हर चीज़ मैनेज हो जाएगी, हर चीज़ एनलाइज हो जाएगी, और आपके life में अच्छी value add करेगी, तो सोच ये मत, अभी ही Leo app डाउनलोड करिए, और इस्तमाल करना शुरू कर दीजिए